हेलो साथियों, मैं सौरभ कुमार सिंह और लगातार शिक्षक बहाली के मुद्दे पर आपके बीच हम आए हैं और सारे मुद्दों पर वन टू वन बात करेंगे। कई लोगों का लगातार कॉल और मैसेज आ रहा है, तो आपको हम बता दें कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर जो तैयारी चल रही है, आपको हम सीधे सीधे आपको हम बताते हैं कि शिक्षा विभाग और बीपीएससी के बीच कल एक महत्वपूर्ण बैठक होनी है। नियोजित शिक्षकों को क्या करना है, जैसा कि सबको पता है कि आज आज जो डाटा आ रहा है और आज जो सूत्रों के हवाले से खबर की मात्र अस्सी हजार लोगों ने ज्वाइन किया है। जैसे कि सबको पता था कि मात्र एक लाख दस हजार जो औपबंधिक जो है नियुक्ति पत्र वो बांटा गया, दस हजार लोग पहले ज्वाइन नहीं किए थे। आप सबको पता है कि दस हजार यही लोग हैं जो गलत फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर उनका रिजल्ट तो आया था प्रथम पेज की बहाली में, परंतु वो ज्वाइन नहीं किए। तो सारे मामलों को लेकर अगर वो सीटेट फेल हैं या बीएड की डिग्री नहीं है, कहीं कोई ऐसे हैं जो एस टी पास नहीं है, फिर भी वो फॉर्म भर दिए, उनका रिजल्ट आ गया, तो वन टू वन जो चीजें हैं उसमें है कि अगर अभी चालीस हजार जो सीट है उसको लेकर लगातार उपापों की स्थिति है कि क्या सीटों को बचाने का प्रक्रिया है या सीट ऐसे ही खाली रखकर सीधे सीधे जो घालमेल करने का प्रयास बीपीएससी और शिक्षा विभाग कर रही है। तो सारी चीजों पर आपको हम अपडेट करा दें कि रिजल्ट तो आना है, परंतु जो चालीस हजार रिजल्ट है उतना रिजल्ट में कितने रिजल्ट आएगी और पांच हजार जो बता रहे थे कि पांच हजार जो जो रिपोर्ट आया है कि पांच हजार ही सीटें खाली हैं, उसकी रिपोर्ट जो है बीपीएससी को शिक्षा विभाग द्वारा सौंप दी गई है। परंतु जो ज्वाइनिंग करने की आखिरी तारीख थी वो पच्चीस तक थी, जो चिट्ठी शिक्षा विभाग द्वारा निकला। तमाम जिला शिक्षा पदाधिकारी के स्तर से, डीपीओ के स्तर से, जो भी प्रोग्रामिंग ऑफिसर है उनके स्तर से जो भी चिट्ठी है उसके संदर्भ में हम यही है कि पच्चीस तारीख तक हर हाल में आपको ज्वाइन कर लेना है। परंतु नियोजित शिक्षकों का क्या होगा, आप सबको पता है कि नियोजित शिक्षक जो है राजकर्मी का दर्जा लेने की बात को लेकर लगातार इंतजार कर रहे थे कि जो चीजें हैं उसको लेकर के क्या सरकार राजकर्मी का दर्जा देगी। अगर दे देती थी उनको पिछले कैबिनेट की जो बैठक हुई थी तो शायद ये फॉर्म में अप्लाई करने से बच जाते। कई लाखों ऐसे अभ्यर्थी हैं नियोजित शिक्षक जो प्रथम पेज की बहाली में वो बैठे, परीक्षा पास भी कर गए, लगभग चालीस बयालीस हजार ऐसे हैं जो नियोजित शिक्षक है। और अभी जो डाटा है कि फिर लाखों लोगों ने फिर फॉर्म अप भर दिया है। बिहार में अभी लगभग चार लाख के आसपास नियोजित शिक्षक कार्यरत हैं। और राजकर्मी का दर्जा देने की जो बात है उसको लेकर है कि आपको इस परीक्षा में बीपीएससी की परीक्षा में बैठना है, अगर पास करते हैं तो राजकर्मी का दर्जा मिलेगा। और दूसरी तरफ बिहार राज्य विशिष्ट सेवा निया शिक्षक नियमावली बनी, उसके तहत अगर आप पास करते हैं तो आपको तीन बार परीक्षा में बैठेंगे और डिपार्टमेंटल परीक्षाएं होंगी, अगर पास कर जाते हैं तो राजकर्मी का दर्जा मिलेगा। लेकिन शर्त यह है उसमें कि अगर आप फेल कर जाते हैं तो आपको जिस पद पर है उस पद से आपको पदच्युत किया जाएगा, उस पद से आपको डिसमिस किया जाएगा, आप नौकरी से हाथ धो बैठेंगे। तो सीधे सीधे ये शिक्षा विभाग और बीपीएससी के बीच जो बातचीत हो रही है, ओवर कई लोगों का मेरे पास कॉल मैसेज आता है कि क्या होगा, अब लगातार सुबह से मैसेज कॉल आ रहा है कि मेरा कट ऑफ। तो ओवरऑल जो चीज़ है मैं आपको बता दूं, सब लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे कमेंट सेक्शन में जाइए और आप सही सही कि आपका कितना कट ऑफ जा रहा है और कैटेगरी क्या है और कट ऑफ कितना है वो सीधे बताइए कि मेरे पास जो डाटा है लगभग तीन चार हजार लोगों का डाटा हम पहले से कलेक्ट कर चुके हैं। अभी जो डाटा है कि कितना आ रहा है, आप एक्चुअल चीज बताइए, जो बीपीएससी के साइड से, जो एमआर सीट की कार्बन कॉपी और जो आंसर की, जो दोनों मिलाकर और आपका कितना आ रहा है, सबको आप देख ले और ओवरऑल डाटा जो है वो प्रस्तुत करें। हम आपको बता दें कि सेकेंड मेरिट लिस्ट को लेकर लगातार जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर जो अक्टूबर महीने से लेकर लगातार अभी तक जो बापों की स्थिति है और चेयरमैन सर बार बार बोल रहे हैं कि हम रिजल्ट निकालेंगे, लेकिन एक याद रखिएगा तीस तारीख तक अगर रिजल्ट नहीं निकलता है तो आप समझ जाइएगा कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग कहीं ना कहीं घालमेल करने का प्रयास करे। फिर भी हमको पूरा भरोसा है बीपीएससी चेयरमैन अतुल प्रसाद जी पर, शिक्षा विभाग पर, कि जो उन्होंने ट्वीट किया है, जो उन्होंने प्रेस के माध्यम से बोला है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट देंगे, फिल्टरिंग का काम चल रहा है। आप सबको पता है कि गलत फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर हजारों लोगों ने डिग्री तो नियुक्ति पर तो ले लिया, परंतु वो ज्वाइन नहीं कर रहे, क्योंकि उनको पता है कि कानून का डंडा, अगर आपको ये लगता है कि आप सीटेट फेल हैं, बीएड फेल हैं, कई ऐसे अभ्यर्थी हैं जो एस टी टी उन्नीस पास नहीं है, ग्यारह पास नहीं है, उसके बाद की उनको डिग्री है, बीएड की डिग्री, तो सारे मामलों में काफी पापो है। और एक बात स्पष्ट है कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग के बीच जो बैठक कल है उसको लेकर एक बात है कि नियोजित शिक्षकों का क्या करना है। नियोजित शिक्षक अगर ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, उनको उसी सेवा में रखा जाए या पास किए हैं तो फिर उनका डाटा, तो ओवरऑल जो है चालीस हजार लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं। तो चालीस हजार लोग ज्वाइन नहीं किए तो सीधे सीधे आप कहा जाए जो रिजल्ट को लेकर काफी जो गहमा गमी है उसमें यह है कि चालीस हजार कम से कम जो रिजल्ट है वो बीस हजार प्लस जाना चाहिए, क्योंकि तमाम कैटेगरी के लोग, चाहे general, E W S, S C, S T, O B C और महिलाएं कैटेगरी, तो सब में आपको एक दो नंबर या अगर सीट बढ़ती है तो वो आंकड़ा जो है तीन चार नंबर नीचे तक कट ऑफ जो है वो जा सकता है। तो सारे अभ्यर्थियों से एक आग्रह करते हैं कि आप अपना कट ऑफ और कैटेगरी ये आप हमारे कमेंट सेक्शन में आप दें और आप डिस्ट्रिक्ट नाम, ये चार चीज कमेंट सेक्शन में दें और फिर हम आपको बताएंगे कि क्या कल जो बैठक है उसके संदर्भ में आपको हम बता दें कि कुछ चीजें हैं इसको लेकर लगातार मंथन चल रहा है। लेकिन इतना जरूर है कि बीपीएससी के चेयरमैन की बात पर मुझे भरोसा, लेकिन चालीस हजार सीट पर अगर रिजल्ट निकलता है ओवरऑल, क्योंकि जो सीट को कंपनसेट करने के बाद सेकेंड फेज की बहाली में की गई वो सत्तर हजार और पचास हजार, यानी पहले एक लाख सत्तर हजार की बात थी, फिर एक लाख बीस हजार पर सीट, सीट नियुक्ति हुई, तो जो सीटें पचास हजार थी उसको सीधे सीधे दूसरे फेज के बहाली में कंपनसेट किया गया। तो अभी जो एक लाख बीस हजार में है मात्र अस्सी हजार लोग ज्वाइन नहीं किए, तो सीधे सीधे कहा जाए तो चालीस हजार सीटें जो है ये अभी तक है। तो साथियों आपसे हम आग्रह करते हैं कि आप इस चीजों को बिल्कुल, जो लोग नौकरी में आना चाहते हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, उसके लिए तीस तारीख लास्ट डेट है। अगर तीस तक रिजल्ट नहीं आता है तो एक बार फिर से आपको आंदोलन करने के लिए तैयार रहना होगा। हम आपके साथ हैं, आपको बस एक बार सीधे सीधे आपको कहना कह रहे हैं हम कि सिर्फ आप ट्वीट कीजिए, कमेंट कीजिए और बीपीएससी हो या शिक्षा विभाग हो, सब जगह ट्विटर हैंडल से आप ट्वीट करते रहिए। इतना जरूर है कि बीपीएससी चेयरमैन सर और शिक्षा विभाग इस बात से के लिए निश्चित रूप से कल के बैठक के बाद फैसला होगा कि कल हो जाएगा छब्बीस तारीख का, चार दिन और है, तो चार दिन के अंदर जो भी डाटा होगा उसे कलेक्ट करके रिजल्ट निकलने की प्रक्रिया जो है वो तीस के बाद अगर एक या दो को हो जाती है तो सीधे सीधे इतना है कि सरकार हमारी बातों पर बिल्कुल ध्यान देगी। लेकिन अगर प्रयास नहीं हो रहा है, अगर शिक्षा विभाग इसको घालमेल करने का प्रयास करेगी तो निश्चित रूप से सड़क पर आकर आंदोलन करने की जरूरत है। एक बार और बता देते हैं कि जो नियोजित है शिक्षक उसको राजकर्मी का दर्जा आप सरकार को तुरंत देना चाहिए, क्योंकि दूसरे फेज की बहाली में उनको बैठने से वंचित किया जाता। परंतु लगातार जो बातें हैं उपापों की स्थिति और लगभग किसी भी संदर्भ में, चाहे नियोजित शिक्षक के मामले में हो, चाहे सीटेट अपेयरिंग के मामले में हो, चाहे इस मामले में हो सेकेंड फेज की बहाली को लेकर या सेकेंड मेरिट लिस्ट को लेकर, सब में कहीं ना कहीं एक प्रयास भर है कि सीटों को बचाने का। तो सीट को बचाने की जो प्रयास है उसको हम कामयाब नहीं होने देंगे। सीधे सीधे सरकार को बता।